हेलो बच्चों, क्या हालचाल? बढ़िया एकदम। So I welcome all of you to the Alpha series for class 11 physics. और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक नया टॉपिक Vectors. तो क्योंकि आज Vectors का फर्स्ट लेक्चर है तो आज तो आपका टॉपिक से इंट्रोडक्शन होगा कि वेक्टर क्वांटिटीज क्या होती हैं, why do we need vector quantities, vector quantities और स्केलर क्वांटिटीज के बीच में क्या डिफरेंसेस होते हैं, what are the types of vector, किस किस तरह के Vectors होते हैं, and how to find angle between two Vectors. इस तरह से कुछ बहुत ही आसान आसान से टॉपिक्स हमें आज के लेक्चर में कवर करने हैं। तो तैयार हैं आप? जल्दी से एक कॉपी और पेन निकालो, नोट्स बनाना स्टार्ट करो। और जो आलसी बच्चे हैं वो इस लेक्चर के पीडीएफ नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.physicswallah.alakhpandey.com पर जाकर। तो तैयार हैं आप? शुरू करें। Yes, my name is Alakh Pandey and this is your beautiful सा चैनल Physicswallah. तो शुरू करते हैं भाई Vectors, शुभारंभ हो रहा है। टुडेज गोल, आज का गोल क्या है? आज का गोल है इंट्रोडक्शन टू Vectors. Vectors के बारे में सारी बेसिक बेसिक बातें समझना। तो सबसे पहली बात आई, why do we need Vectors? ये अचानक से Vectors की हमें जरूरत क्या पड़ गई? तो पिछले चैप्टर में आपने पढ़ा था कि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी हो, क्या लिखते हैं उसको, पीक्यू, पीक्यू, पीक्यू। कोई भी फिजिकल क्वांटिटी हो उसको एक्सप्रेस करने के लिए दो चीजें चाहिए होती है, एन और यू. एन बोले तो उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू, यू बोले तो उसकी यूनिट। इन दो चीजों से कोई भी फिजिकल क्वांटिटी कंप्लीटली डिफाइन हो जाती थी। जैसे मान लो मेरे को भूख लगी है, मेरे को मैंगो खाना है, मेरे को आम खाना है। मैं आम लेने मार्केट गया और मार्केट से जाके दो किलो आम लेके आया। मैं मैंगो लेने गया, अलख सर मैंगो लेने गए और कितना मैंगो लेके आए? टू केजी मैंगो लेके आए। अब देखो ये इंफॉर्मेशन अपने आप में कंप्लीट है। कितने मैंगो लाए? दो, और दो क्या? केजी, यूनिट भी जुड़ी है साथ में। सो न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट से मास कंप्लीटली डिफाइन हो जाता है। भाई ये क्या चीज है? मास। मास कंप्लीटली डिफाइंड हो गया, और किसी चीज की यहां जरूरत नहीं है, डायरेक्शन वगैरह की कोई जरूरत नहीं है। अब जैसे मान लो मेरे पास कोई बच्चा आया, सर मेरे को फीवर है, मैं आज की क्लास नहीं अटेंड करेगा। झूठ ही बोल रहा है वैसे भी <laughs> ये तो बहाने सारे बच्चे बनाते हैं। खैर मैंने पूछा कितना फीवर है, तो उसने बोला एक सौ एक। मैंने बोला एक सौ एक क्या? तो फ़ारेनहाइट होता है, है ना, सेल्सियस तो होता नहीं। तो मान लो किसी बच्चे ने कहा उसको फीवर है, मैंने पूछा कितना फीवर है, उसने बोला एक सौ एक फ़ारेनहाइट है। अगर सच में है तो बच्चा प्रॉब्लम में है। ये इंफॉर्मेशन देखो अपने आप में कंप्लीट है। कितना फीवर है? एक सौ एक टाइम्स ऑफ फ़ारेनहाइट। अब इसमें कोई डायरेक्शन वगैरह की जरूरत तो है नहीं कि तुमको फीवर किधर है, सर के ऊपर है, इधर है, पीछे की तरफ है, ऐसा तो कुछ जरूरत नहीं है, है ना। तो जो हमारे पास ये क्वांटिटी है बच्चों, ये क्या है? टेम्परेचर।
टेम्परेचर। तो टेम्परेचर की भी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाती है अगर हमें टेम्परेचर की न्यूमेरिकल वैल्यू पता हो और यूनिट पता हो। मास की भी सेम कहानी थी, है ना। मेरे को भाई भूख लगी है, मैं लेने गया क्या, अब की बार सेब लेने चला गया, मैं दस किलो सेब लेके आया। कितना खाओगे सर आज? <laughs> दस किलो सेब लेके आया। तो ten times of KG, complete information. इसमें डायरेक्शन की कोई जरूरत नहीं थी। पर कुछ क्वांटिटीज में डायरेक्शन की जरूरत होती है। इसका जरा फील लेते हैं एक छोटी सी कहानी से कि हमारे पास दो दोस्त हैं, एक दोस्त बहुत अमीर है, एक दोस्त थोड़ा गरीब है। ठीक है, एक दोस्त अमीर है, एक दोस्त थोड़ा गरीब है। अमीर दोस्त मरने वाला है, कहीं कार एक्सीडेंट हुआ है, गिरा है, मरने वाला है। गरीब दोस्त उसके बगल में खड़ा है। तो अमीर दोस्त उसको बताता है, मैंने अपने जीवन की सारी कमाई, सारा खजाना, सारा सोना सब एक जगह गाड़ के रखा हुआ है। अब गरीब दोस्त, दोस्ती अपनी जगह <laughs> पूछ रहा है कहाँ है खजाना, ये तो बताओ मरने से पहले, बोल भाई बोल <laughs> खजाना कहाँ है। तो वो बोलता है खजाना गोवा में <laughs> सेंट सेबेस्टियन गार्डन, <laughs> याद आ गया धमाल मूवी में जैसे था। तो मरने वाला दोस्त बोलता है कि गोवा में एक सेंट सेबेस्टियन गार्डन में एक बड़े से डब्लू <laughs> एक बड़े से डब्लू नुमा पेड़, एक डब्लू नुमा पेड़ है, एक पेड़ है जो डब्लू के शेप का दिख रहा है, एक बड़ा सा डब्लू, उससे पांच मीटर दूर है। पूछा कहां पे है? बोला एक बड़े से डब्लू जो कि पेड़ के शेप में डब्लू है, उससे पांच मीटर दूर है। अब ये गरीब दोस्त पागल खुश हो गया, अच्छा अच्छा अच्छा। तो अब अमीर दोस्त अभी भी मर रहा है, बोल रहा है पर सुनो तो, उसने कहा अरे जाओ <laughs> ऐसे तो नहीं हो तुम लोग, <laughs> दिल ही दिल ऐसे ही हो शायद। <laughs> मजाक की बात है, ठीक है, कहानी का सच में मत लेना, जाके अपने दोस्त को मार दिए, उसके बाद खजाना भी नहीं है। तो अमीर दोस्त ने बोला सुन तो, उसने कहा अरे जाओ अब कोई जरूरत नहीं। वो भागा, कहाँ भागा? गोवा की तरफ, सेंट सेबेस्टियन गार्डन में। क्या ढूंढने? बड़ा सा डब्लू नुमा पेड़। तो भाई जो गरीब दोस्त था ये पहुंचा <laughs> सेंट सेबेस्टियन गार्डन गोवा में, ये गोवा में पहुंच गया, ठीक है। और गोवा में नाच गाना नहीं कर रहा, खजाना ढूंढने आया है। इसको डब्लू नुमा पेड़ भी दिख गया। अब खजाना कहाँ है? इससे पांच मीटर दूर। तो ये आए गधे इंसान, है ना, ये नहीं हुआ कि वहां पूछ लेते पांच मीटर किस तरफ। ये आए, इन्होंने कहा पांच मीटर किधर, इससे लेफ्ट में पांच मीटर आए, यहां पे खट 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 खुदाई की, ना निकला खजाना। कोई बात नहीं, पांच मीटर राइट में चलते हैं, यहां पे खुदाई की, यहां पे भी खजाना नहीं निकला। पांच मीटर आगे आए, वहां पे भी खजाना नहीं, पांच मीटर पीछे भी खजाना नहीं। अब तुमको समझ में आ रहा है इसने कितनी बड़ी गलती की, डायरेक्शन ना पूछ के। वेक्टर क्वांटिटीज कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं। यहां पे जो पांच मीटर था ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं हो पाई, है ना। अब इसको पांच मीटर का एक पूरा सर्किल खोदना पड़ेगा, पांच मीटर का पूरा सर्किल। भाई ये भी पांच मीटर, ये भी पांच मीटर, ये भी पांच मीटर, ये भी पांच मीटर, ये भी, अरे बाप रे इसकी मेहनत बढ़ गई। कोई बात नहीं सर, खजाना है, मेहनत कर लेंगे, पर रुक जाओ, उसने तो बोला है पेड़ से पांच मीटर, अब पांच मीटर पेड़ के नीचे भी तो हो सकता है भाई, जमीन के अंदर पांच मीटर, और जमीन के अंदर पांच मीटर ऐसे हो सकता है तो पांच मीटर से टेढ़े टेढ़े में भी हो सकता है। ये पेड़ है, जमीन से अंदर ऐसे में पांच मीटर, ऐसे में पांच मीटर, ऐसे में, अरे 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 सर गया ये तो, तू तो गरीब रहेगा जीवन भर। पांच मीटर जमीन के अंदर इस तरफ, पांच मीटर जमीन के अंदर इस तरफ, कहां है खजाना, गया ये। तो एक छोटी सी इंफॉर्मेशन इसने नहीं सुनी, मरते हुए दोस्त से पूछ तो लेता कम से कम कि भाई बता दो किस तरफ, वो बता रहा था, ये छोड़ के चले आए। तो यहां पे पांच मीटर कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं हुई। यहां पे होना चाहिए था कि पांच मीटर ईस्ट में चले जाना, पांच मीटर वेस्ट में चले जाना, पांच मीटर थर्टी डिग्री एंगल पे चले जाना, है ना, सीधे से थर्टी डिग्री एंगल पांच मीटर पे आ जाना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं हुई क्योंकि यहां पे क्या लैक कर रहा था, डायरेक्शन। तो जब भी हमें ऐसी कोई क्वांटिटी हो, जैसे यहां पे ये डिस्प्लेसमेंट क्वांटिटी थी, क्या क्वांटिटी थी यहां पे, डिस्प्लेसमेंट क्वांटिटी थी, तो इसके लिए पांच मीटर सफिशिएंट नहीं है। न्यूमेरिकल वैल्यू है, यूनिट है, पर इस फिजिकल क्वांटिटी को एक चीज और चाहिए थी, एंड that was direction. तो जैसा कि हमने पहले चैप्टर में पढ़ा था कि कोई फिजिकल क्वांटिटी डिफाइन करने के लिए सिर्फ दो चीज चाहिए, न्यूमेरिकल और यूनिट, ये बात पूरी तरह से सही नहीं थी। कुछ कुछ फिजिकल क्वांटिटी को डायरेक्शन भी चाहिए होता है। इंपॉर्टेंस समझ रहे हो वेक्टर क्वांटिटीज का? अरे फील ले लो भाई, इसके बाद तो सब रटी रटाई चीजें हैं। फील आ रहा है कि नहीं? नहीं आ रहा। जैसे मान लो मान लो मान लो मान लो कोई गधा बच्चा है, वो पहुंचा चौराहे पे, किसी चौराहे पे पहुंचा, ठीक है, घर वालों ने उससे बोला है कि भाई जलेबी लेके आओ। अरे हाय सर खाने की बात, जलेबी लेके आओ। यहां मान लो जलेबी की दुकान है, मिठाई की शॉप है, यहां ये मिठाई शॉप है, ठीक है, अच्छा बहुत बढ़िया। ये भाई साहब चौराहे पे पहुंचे, कोई बेवकूफ बच्चा है, चौराहे पे पहुंचा, चौराहे पे किसी इंसान से कहा ये बताओ मिठाई की दुकान कहाँ है? उसने कहा मिठाई की दुकान दो किलोमीटर दूर। उसने बोला अच्छा, और ये भाग पड़े आगे की तरफ। कितनी दूर? दो किलोमीटर दूर आगे आ गए। क्या उसको मिठाई की दुकान मिलेगी? नहीं। क्या वो जलेबी खा पाएगा? नहीं खा पाएगा। सर लालच आ गया, दही जलेबी खाने का मन करने लग गया, ना मिला भाई। यहां पे आए, यहां पे आके इस बेवकूफ बच्चे ने, सर बेवकूफ नहीं कहना चाहिए, सीधा बच्चा बोल दे। <laughs> घर वाले ये करते हैं ना पेरेंट्स, किसी को अपने बच्चे को बेवकूफ होता बेवकूफ नहीं, हमारा बच्चा थोड़ा सीधा है, <laughs> थोड़ा भोला है, <laughs> बोलते नहीं बेवकूफ है। इसने फिर दूसरे इंसान से पूछा ये बताओ मिठाई की दुकान कहाँ है? उसने कहा भैया तुम गलत आ गए दो किलोमीटर, मिठाई की दुकान यहां से दो किलोमीटर इस तरफ थी।
अब ये मिठाई की दुकान से कितना दूर है? चार किलोमीटर। इसने बोला भैया मिठाई की दुकान कितनी दूर है? चार किलोमीटर दूर है। ये सुने चार किलोमीटर आगे भाग गए। <laughs> इनकी आदत है पूरी इंफॉर्मेशन ना लेने की। कितना आगे भाग गए? चार किलोमीटर आगे भाग गए। अब इस टाइम ये मिठाई की दुकान से कितनी दूर हो चुके हैं? चार दो छह दो आठ किलोमीटर दूर हैं। अब आपको समझ में आ रहा है कि डायरेक्शन जानना कितना इंपॉर्टेंट है। तो कुछ फिजिकल क्वांटिटीज के लिए डायरेक्शन का होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है और वो फिजिकल क्वांटिटीज कहलाती हैं वेक्टर क्वांटिटीज। फील हुआ? इंपॉर्टेंस समझ में आया? बहुत बढ़िया। <laughs> ये तो गए, मिठाई ना मिलेगी इनको। रुक के पूछ लेते भाई इससे, आराम से समय लेके पूछ लेते कि बता दो भैया किस तरफ जाना है। सुनते ही नहीं है, तेजी में भाग रहे हैं, जल्दी बढ़िए। जैसे कि ये भी एक कहानी है कि एक इंसान था, वो हमसे बोला कि हमको देर हो रही है। हमने कहा जाओ भाई देर हो रही है तो, तो वो साइकिल लेके दौड़ना स्टार्ट कर दिया। तो हमने कहा भाई साइकिल पे बैठ तो जाओ, टाइम कहाँ है। <laughs> साइकिल लेके दौड़ रहे हैं, कहीं जल्दी पहुंचना, साइकिल लेके दौड़ रहे हैं, टाइम कहाँ है बैठने का, है ना। तो ऐसे नहीं टाइम बचाना चाहिए, दिमाग लगाना चाहिए, ठीक है। तो ये भाई ने भी दिमाग नहीं लगाया, ये गरीब रह गए जीवन भर, आर आई पी। <laughs> और ये भाई को आज जलेबी नहीं मिलनी, अब तो जलेबी खत्म हो जानी है, है ना। देर से पहुंचो तो जलेबी कहाँ मिलती है। चलो आगे बढ़ते हैं। Difference between scalar quantities and vector quantities. Feel ले लो यार, ये सब तो आसान चीजें हैं। Difference between scalar quantities and vector quantities, चलो भाई बहुत बढ़िया। पहला डिफरेंस, स्केलर क्वांटिटीज के पास क्या होती है? न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, है ना, और यूनिट भी होती है, यूनिट की बात नहीं की, न्यूमेरिकल वैल्यू होती है। वेक्टर क्वांटिटीज के पास क्या होता है? न्यूमेरिकल वैल्यू होता है, डायरेक्शन होता है, and very very important, numerical value हो, डायरेक्शन हो, ये तो सबको पता है। Obeys vectors laws of addition, obeys vector law of addition. कोई भी क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी तब तक नहीं बन सकती जब तक वो वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो ना करे। हो सकता हो किसी क्वांटिटी के पास मैग्नीट्यूड हो, मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू हो, है, न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब मैग्नीट्यूड। हो सकता हो किसी क्वांटिटी के पास मैग्नीट्यूड हो और उसके पास डायरेक्शन भी हो, पर वो वेक्टर ना बन पाएगी। वेक्टर बनने की कंडीशन है obey vector law of addition, सबसे बड़ी कंडीशन। वेक्टर बनने की कंडीशन डायरेक्शन नहीं होता बच्चों, वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन होता है। अब ये वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन क्या है? अब जैसे मान लो <laughs> मुझे भूख लगी थी, मैं दो किलो, आज सर खाने की बात करूं, भूख लगा है यार क्या करूं, दो किलो आम लेके आया, मेरी भूख नहीं खत्म हुई, मैं दो किलो आम और लेके आया, टोटल कितना आम खाया मैंने? चार किलो पूरा खा गया, ठीक है। तो दो किलो प्लस टू के जी कितना हुआ? फोर के जी। ये सिंपल एडिशन है, ये वेक्टर एडिशन नहीं है। अब जैसे वेक्टर एडिशन क्या होता है, मान लो अपनी जो प्यारी बबीता है <laughs> जो अपनी बबीता है वो यहां से चार मीटर चली ईस्ट को, चार मीटर चली ईस्ट को, इसके बाद ये तीन मीटर और चली ईस्ट को, चार मीटर ईस्ट, इसके बाद तीन मीटर ईस्ट। मैं पूछूं कि इसका इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक डिस्प्लेसमेंट कितना है? चार और तीन कितना हुआ? सात। बड़ा आसान था। इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है सर? चार प्लस तीन का आंसर आया सात मीटर। Very easy. मान लो बबीता यहां से चार मीटर, मान लो बबीता यहां से, मान लो बबीता यहां से चार मीटर चली ईस्ट को, उसके बाद उसका दिमाग कुछ पलट गया, वहां से वापस आ गई तीन मीटर वेस्ट को, सीधा नहीं चली, वहां से पीछे पलट गई तीन मीटर ईस्ट को। अब बबीता का इनिशियल पॉइंट से डिस्प्लेसमेंट कितना है? इस टाइम डिस्प्लेसमेंट कितना है? चार और तीन ही जुड़ रहे हैं। ये एरो क्या लगा रहे हो सर? वेक्टर पे लगता है एरो। सर माइनस होंगे, मुझे ही पता माइनस होंगे, पर ओवरऑल तो हम जोड़ ही नहीं रहा, रिजल्टेंट, रिजल्टेंट ही तो निकाल, रिजल्ट निकाल रहे हैं, ऐसा समझ लो, रिजल्टेंट छोड़ो, रिजल्ट निकाल रहे हैं। तो चार और तीन, इस टाइम डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा? एक मीटर। आंसर कितना आ गया? एक मीटर। अभी डायरेक्शन नहीं लिख रहा मैं, एक मीटर। तो चार और तीन का ही आंसर सात है, चार और तीन का ही आंसर एक है। जरा रुको, मान लो यही बबीता अपनी यहां से चली आ, चार मीटर ईस्ट को, और चार मीटर ईस्ट चलने के बाद इसका कुछ दिमाग पलटा और यहां से ये आगे बढ़ गई तीन मीटर नॉर्थ को, चार मीटर ईस्ट गई, तीन मीटर नॉर्थ। अब बबीता का इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट के बीच में डिस्प्लेसमेंट कितना है? सभी को पता है ये कितना होगा, बताओ। चार तीन, सबने पढ़ रखा है पाइथागोरस थ्योरम, कितना है? पांच मीटर। यानी इस बार डिस्प्लेसमेंट चार प्लस तीन, वेक्टर लगा रहे ऊपर एरो मतलब वेक्टर का कितना आया? पांच मीटर। बड़ा अजीब एडिशन है भाई वेक्टर का, कभी चार और तीन जुड़ के सात आए, कभी चार और तीन जुड़ के एक आया, और कभी चार और तीन जुड़ के पांच भी आ सकता है। इसे बोलते हैं वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन। जब आम खाने का मन था तो दो और दो जुड़ के चार ही आएगा <laughs> चाहे बाहर पन्नी में आम रखा हो, चाहे खाने के बाद पेट के अंदर आम हो, दो और दो जुड़ के चार ही आना है। पर यहां ऐसा हाल नहीं है वेक्टर क्वांटिटीज में। यहां पे एडिशन डिपेंड करता है दो वेक्टर्स के बीच के एंगल पे। यहां इन दोनों के बीच का एंगल कितना है? जीरो डिग्री। यहां एंगल कितना हुआ? 180। भाई एक इस तरफ गया, एक इस तरफ गया। यहां एंगल कितना है? 90 डिग्री। जैसे जैसे एंगल चेंज हो रहा है वैसे वैसे आंसर भी चेंज हो रहा है। यहां पे भी देखो चार प्लस तीन ही तो है, चार इधर चले तीन इधर। डिस्प्लेसमेंट कितना है? डिस्प्लेसमेंट पता है ना, shortest distance between initial and final point. ये डिस्प्लेसमेंट कितना है? पांच। इनिशियल फाइनल पोजीशन के बीच में सबसे छोटा रास्ता क्या है? पांच। तो इस तरह के एडिशन को हम बोलते हैं वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन, जो कि आगे आने वाले लेक्चर्स में आप पढ़ोगे। Triangle law of vector addition, parallelogram law of vector addition, polygon law of vector addition, इसका ग्राफिकल मेथड, एनालिटिकल मेथड, वो सब तो अपन करेंगे। अभी तो फील लेना है कि ये वेक्टर क्वांटिटी नॉर्मली नहीं जुड़ सकती। चार और तीन जुड़ के सात हमेशा नहीं आएगा, चार और तीन जुड़ के सात भी आ सकता है, एक भी आ सकता है, और इनके बीच का भी कुछ आ सकता है। ये दो तो एक्सट्रीम लिमिट होती है, एक बार जोड़ लो एक बार माइनस कर लो, इनके बीच का कुछ भी आंसर आ सकता है, डिपेंड करेगा इनके बीच के एंगल पे। मैं तुमको सच बता रहा हूं, चार और तीन का आंसर साढ़े चार भी आ सकता है, चार और तीन का आंसर इसके ऊपर और इससे नीचे कुछ भी हो सकता है, डेढ़ भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, छह भी आ सकता है, साढ़े छह भी, तीन भी आ सकता है, चार, कुछ भी आ सकता है। इन दोनों के बीच की कोई भी वैल्यू ले सकता है। यह है कमाल का वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन। ओए होए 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 होए। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, इसको मिटा लें, इन बातों को नोट करना हो नोट कर लो पॉज करके, फिर मैं इसको रब कर दूं। नोट कर लिया, रब कर दें। वन टू थ्री फोर फाइव। चलो तो भाई बात ये हो गई कि वेक्टर क्वांटिटीज को क्या चाहिए, न्यूमेरिकल वैल्यू यानी कि मैग्नीट्यूड, और क्या चाहिए, डायरेक्शन, और obeys vector law of addition. अगर किसी क्वांटिटी के पास, सुन लो, अगर किसी क्वांटिटी के पास मैग्नीट्यूड है मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू है और उसके पास डायरेक्शन है, तो उससे श्योर नहीं होता कि वो वेक्टर है। अगर वो vector law of addition follow करेगा तभी वेक्टर होगा। किसी के वेक्टर होने की कंडीशन क्या है? It follows, it obeys vector law of addition. This is a necessary condition, this is a necessary condition to be a vector, to be a vector. Clear है? डेस्पिकेबल मी में था ना वेक्टर विलेन, देखा है क्या किसी ने? अरे जिसमें वो मिनियन थे, आवा आवा <laughs> मैंने उसको देखा कि नहीं? बनाना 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 नहीं देखा है। उसमें गुरु रहता है ना, उसमें जो विलन रहता है उसका नाम वेक्टर था। इनके यार विलन के नाम भी कितने अच्छे होते हैं, वेक्टर। अपने क्या क्या रख रहे हैं, साकाल <laughs> मुकैम्बो। <laughs> यहाँ विलन का नाम भी वेक्टर होता है, विदेश की बात। चलो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट, इसको मैं मिटा दूं, है ना, नेसेसरी कंडीशन। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Scalar quantities added according to ordinary rules of algebra. Ordinary rules of algebra आपने देख लिया, दो किलो दो किलो आम मिलके बने चार किलो आम, है ना। और इनका क्या है? Added according to vector law of addition, vector law of addition, है ना। ये क्या होता है अब लिख लें, necessary condition to be a vector, इसको फॉलो करना नेसेसरी कंडीशन है। तो इनको ऐड करने का पूरा मैकेनिज्म ही अलग है, जिसको हम अगले दो तीन लेक्चर में समझेंगे। नेक्स्ट क्या आ गए, एग्जाम्पल्स आ गए। तो स्केलर क्वांटिटी के एग्जाम्पल हैं mass, distance, speed, temperature, energy, है ना। इन सब का कोई डायरेक्शन नहीं होता, इनमें डायरेक्शन की जरूरत नहीं होती। मास का क्या डायरेक्शन है? दो किलो, चार किलो। डिस्टेंस कितना? पांच मीटर। डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस में अंतर होता है, डिस्टेंस स्केलर होता है। स्पीड, टेम्परेचर, एनर्जी, कितनी एनर्जी है? दस जूल, बीस जूल, कोई डायरेक्शन नहीं। और इनके एग्जाम्पल क्या है? डिस्प्लेसमेंट, जैसे वो फंस गया था गोवा के सेंट सेबेस्टियन गार्डन में, पांच मीटर ईस्ट वेस्ट नहीं बताया। वेलोसिटी, कितनी वेलोसिटी है? तीन मीटर पर सेकेंड, किस तरफ? East west north south, thirty degree south of east. अब ये सब भी समझेंगे कैसे पता लगाते हैं। फोर्स, एक्सेलरेशन, ये सब कैसी क्वांटिटीज हैं बच्चों? वेक्टर क्वांटिटीज हैं। तो थोड़ा अपना क्लियर हुआ कि वेक्टर क्वांटिटी की नीड तो है, डायरेक्शन की नीड तो होती ही है। और वेक्टर और स्केलर में डिफरेंसेस क्या हैं कि स्केलर क्वांटिटी के पास डायरेक्शन नहीं होता, वेक्टर क्वांटिटीज के पास डायरेक्शन होता है, पर साथ ही साथ डायरेक्शन होने के साथ ही साथ they should obey vector law of addition, यानी उनके बीच का रिजल्टेंट, उनके जोड़ने का आंसर डिपेंड करे उनके बीच के एंगल पे, उनको जोड़ने का आंसर डिपेंड करे उनके बीच के एंगल पे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। आगे बढ़े, नोट कर लें, नोट करना हो तो। चलो आगे बढ़े, पॉज करके नोट कर लें। एक दो तीन चार पांच। Note, all vector quantities have direction, एकदम सही बात है, जो भी वेक्टर क्वांटिटी है उसके पास डायरेक्शन होगा, but all quantities that have direction are not vectors. यही मैं बता रहा था, all quantities that have direction are not vectors. Direction होना इस बात की गारंटी नहीं है कि आप वेक्टर क्वांटिटी बन जाओगे। वेक्टर होने की कंडीशन क्या थी? वेक्टर होने की, वेक्टर होने की कंडीशन क्या थी? कंडीशन क्या थी? Obeys Vector law of addition. अब वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन कौन कौन सा होता है? Triangle law of vector addition, parallelogram law of vector addition, polygon law of vector addition, इनको फॉलो करना चाहिए। सिर्फ डायरेक्शन होने से गारंटी नहीं होती कि वेक्टर हो। फॉर एग्जाम्पल, बड़ा ही फेमस एग्जाम्पल है, सबने देख रखा होगा। For example, for example current, electric current, electric current, भाई करंट के पास डायरेक्शन होता है, बिल्कुल होता है, पर करंट डायरेक्शन होने के बावजूद वेक्टर नहीं बन पाता, क्योंकि ये वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो नहीं करता। जैसे समझो, मान लो इस जगह से आ रहा है दो एम्पियर करंट, इस जगह से आ रहा है तीन एम्पियर करंट, और यहां से हमारे पास मान लो हम्म, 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 यहां से दो एम्पियर, यहां से तीन एम्पियर, यहां से आउटपुट निकला दो और तीन, आउटपुट कितना हुआ पांच एम्पियर। इनके बीच में एंगल नब्बे डिग्री है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। सिंपल स्केलर टाइप का एडिशन, दो और तीन मिलके कितना हुआ पांच। ऐसे बना देते हैं, थोड़ा खूबसूरत लगेगा देखने में। इनके बीच के एंगल से इसको कोई फर्क नहीं पड़ा, ऐसे मान लो यहां से करंट आया दो एम्पियर, इधर करंट आया तीन एम्पियर, जुड़ के कितना हो गया पांच एम्पियर। अब इनके बीच में एंगल तीस डिग्री हो, बीस डिग्री हो, साठ डिग्री हो, इस बात से इस पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। जैसे मान लो एंगल थोड़ा बढ़ा दिया मैंने, इधर से करंट आया दो एम्पियर, इधर से करंट आया तीन एम्पियर, जुड़ के इधर कितना हो गया फिर से पांच एम्पियर। एंगल बढ़ गया है पर इसको कोई फर्क नहीं पड़ा। ये वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो नहीं कर रहे, जबकि इनके पास डायरेक्शन है, फिर भी ये वेक्टर नहीं बन पाएंगे। Current has direction but still it is not a vector quantity because it does not obey vector law of addition. इसके और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं, इलेक्ट्रिक करंट हो गया, आपके पास प्रेशर हो गया। भाई प्रेशर के पास भी तो डायरेक्शन होता है, फोर्स अपॉन एरिया। प्रेशर का डायरेक्शन नहीं होता, इनवर्ड लग रहा, आउटवर्ड लग रहा, अपवर्ड लग रहा, डाउनवर्ड लग रहा, डायरेक्शन है but pressure does not follow vector laws of addition, hence it is not a vector quantity. Current क्या स्केलर क्वांटिटी होता है? एग्जैक्टली स्केलर भी नहीं होता, टेंसर क्वांटिटीज बन जाते हैं। ये भी टेंसर है, ये भी टेंसर, एक अलग तरह की क्वांटिटी। अभी छोड़ देते हैं इस डिस्कशन को, अपने मतलब का नहीं है। In short, to be a vector quantity, you should have a direction as well as you should obey vector law of addition, जो कि ये कहता है कि आपका रिजल्टेंट, आपका रिजल्ट डिपेंड करे एंगल पे। यहां देखो इनके बीच का एंगल मान लो हमने तीस डिग्री रखा, यहां एंगल हमने बढ़ा के साठ डिग्री कर दिया, अभी भी आंसर क्या रहा, सेम रहा।
क्लियर है? Perfect. All vector quantities have direction, but all quantities that have direction are not vectors. आ गया सर, आगे बढ़ो। रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर्स, कैसा दिखता है वेक्टर? वेक्टर को दिखाया जाता है एक एरो से। इस एरो का इधर बना है हेड, इधर बना है इसकी पूंछ, <laughs> यहां इसकी पूंछ। अच्छा बच्चों, इस एरो की जो लेंथ होती है, इस एरो की जो लेंथ है, इस एरो की जो लेंथ है, that represents, that represents magnitude of vector, that represents magnitude of vector, है ना। हमें कहीं वेक्टर बनाना है तो हम क्या बनाएंगे? एरो बनाएंगे। एरो की जो लेंथ होगी वो क्या रिप्रेजेंट करेगी? मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करेगी। और एरो का जो ये हेड है, एरो का जो ये हेड है, ये रिप्रेजेंट करेगा direction of vector. So how will you represent a vector? By drawing an arrow. मैंने कहा पांच न्यूटन की फोर्स है ईस्ट में, बना के दिखाओ। क्या? पांच न्यूटन की फोर्स है ईस्ट में, बना के दिखाओ। भैया ईस्ट इस तरफ होता है, तो आपने क्या किया, यहां पे ईस्ट में ये कितनी लंबी एरो बना ली। अब भाई स्केल के ऊपर न्यूटन तो लिखा नहीं होता, तो हम थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि स्केल का एक सेंटीमीटर बिहेव करेगा एक न्यूटन की तरह। भाई स्केल के ऊपर न्यूटन में थोड़ी ना लिखा होता है, सेंटीमीटर में होता है। कैसे बनाना है वेक्टर, ग्राफिकल मेथड के लिए सिखा रहे हैं, बहुत बेसिक चीजें हैं। तो हमने कहा स्केल का एक सेंटीमीटर मान लेते हैं एक न्यूटन, तो स्केल का पांच सेंटीमीटर क्या बन जाएगा? पांच न्यूटन बन जाएगा। तो यहां पे आप पांच सेंटीमीटर लंबी एक लाइन खींच लो। कितनी लंबी? पांच सेंटीमीटर लंबी। पांच सेंटीमीटर मेरे पास इस टाइम क्या है? पांच न्यूटन है। और पांच न्यूटन की फोर्स किस तरफ थी? ईस्ट डायरेक्शन में थी। तो एरो का हेड देखो किधर जा रहा है, ईस्ट में। So this is a five newton force directed towards east. This is a five newton force directed towards east. अरे सर बार बार इतना लंबा कौन बनाएगा? बिल्कुल नहीं बनाएंगे। अब इसका एक छोटा रिप्रेजेंटेशन ढूंढा गया कि मान लो हमने कहा फोर्स कितनी है, फोर्स है पांच न्यूटन ईस्ट। तो इसका छोटा रिप्रेजेंटेशन यह ढूंढा गया कि जो भी वेक्टर क्वांटिटीज हैं उनके ऊपर एरो लगा दो। ये फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है तो आप फोर्स के ऊपर एरो लगा दो। मान लो कोई वेक्टर क्वांटिटी है ए, तो ए के ऊपर एरो लगा दो। दिस एरो रिप्रेजेंट्स कि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है। अब बच्चों एक चीज मैं और सिखा देते हैं आपको। अगर मैंने कहीं लिख दिया ऐसे दो लाइन के बीच में ए, इसका मतलब होता है मैग्नीट्यूड ऑफ ए। अगर यहां पे मैंने एक ये लगा दिया, इसको बोलते हैं मॉड, इसका मतलब होता है मैग्नीट्यूड ऑफ ए।
सर समझ में नहीं आया क्या बोले, बताते हैं। मैग्नीट्यूड ऑफ ए, जैसे मान लो हमने लिखा वेक्टर एफ कितना है, वेक्टर एफ कितना है, तो आप बोलोगे वेक्टर एफ है पांच न्यूटन ईस्ट, कंप्लीट इंफॉर्मेशन। पर मैं आपसे पूछ लूं कि ये डब्बे के बीच में मॉड बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, मॉड, मॉड एफ कितना है, तो आप मेरे से बोल दोगे सर पांच न्यूटन। मॉड का कोई डायरेक्शन नहीं होता, मॉड क्या रिप्रेजेंट करता है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर। मैंने आपसे पूछा वेक्टर एफ, आपने कहा पांच न्यूटन ईस्ट, मैंने कहा मॉड एफ, आपने कहा पांच न्यूटन। क्लियर है? कई बार बच्चों इस ब्रैकेट की जगह, इस डिब्बे, इस मॉड की जगह कई बार सीधा सीधा ऐसे भी लिख देगा ए, ए के ऊपर ना एरो है ना कुछ है, तो ये भी रिप्रेजेंट करता है मैग्नीट्यूड ऑफ ए को। ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ ए को या तो ऐसे डब्बा बना के लिखेंगे या सिंपल ए भी लिख दिया तो भी हम क्या समझेंगे, मैग्नीट्यूड। ठीक है, ज्यादा एक्यूरेट डेफिनेटली ये वाला है, बट कई बार किताब में आपको ऐसे मिलेगा, कहीं पे ये लिखा हो इसका मतलब क्या है, मैग्नीट्यूड, सिर्फ वैल्यू है। ये लिखा है सिर्फ वैल्यू है, ये लिखा है वैल्यू प्लस डायरेक्शन, ये लिखा है मतलब इसके अंदर क्या क्या होगा, मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन। एकदम क्लियर है बेसिक्स। आगे बढ़े, चलो वेक्टर क्वांटिटीज कैसे बनती हैं। अब देखो यहां पे चार डायरेक्शन में बनाए हैं, आगे भी सवाल में इसका इस्तेमाल करेंगे। कौन कौन सा सबको पता है, ऐसे खड़े हो जाओ, इधर नॉर्थ बना लो, राइट में ईस्ट बनेगा, लेफ्ट में वेस्ट बनेगा और नीचे की तरफ साउथ बनेगा। ऐसे खड़े हो गए, ऊपर नॉर्थ बना दिया, इधर ईस्ट, इधर वेस्ट, इधर साउथ। जरा कुछ डायरेक्शन सीख लो, आगे आपको वेक्टर चैप्टर में हेल्प मिलेगी। मान लो मैं यहां से ऐसे एक लाइन खींच दूं, यहां से 45 डिग्री पे, तो बच्चों इस डायरेक्शन को क्या बोलेंगे? इसको तो नॉर्थ बोलते हैं, ईस्ट बोलते हैं, वेस्ट बोलते हैं, साउथ बोलते हैं। इसको क्या बोलेंगे? एग्जैक्ट 45 डिग्री पे बच्चों इसको हम बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट। क्या बोलते हैं? नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ और ईस्ट के एकदम बीच, 45 डिग्री पे होना चाहिए, एकदम बीचों बीच। मान लो यहां से मैं एक लाइन खींच दूं 45 डिग्री पे, इधर से भी 45, उधर से भी 45। ये नॉर्थ है, ये वेस्ट है, ये क्या कहलाएगा? सब लोग बोलो नॉर्थ वेस्ट। मान लो यहां से मैं एक लाइन खींच दूं ऐसे, कितने एंगल पे? यहां से 45 डिग्री पे, इधर वेस्ट है, इधर साउथ है, तो इसको वेस्ट साउथ लिख लो। वैसे ज्यादातर लिखा जाता है साउथ वेस्ट, ठीक है, पहले ये वाले टर्म्स ज्यादा यूज किए जाते हैं, साउथ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट। इसी तरह से अगर यहां पे मैं एक लाइन खींच दूं ऐसे, यहां से कितने एंगल पर है, 45 डिग्री पे, तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, साउथ ईस्ट। ठीक है, तो थोड़े बहुत हमने डायरेक्शन सीख लिए, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट सबको पता ही थे, हमने थोड़े से और डायरेक्शन सीख लिए इनके अलावा।
45 डिग्री पे साउथ ईस्ट। ठीक है, कुछ हमने नए डायरेक्शन सीख लिए, साउथ ईस्ट। इसी तरह से बच्चों मान लो, मान लो, मान लो, इसी तरह से बच्चों मान लो, मान लो, मान लो, मान लो, मान लो, मान लो मैं यहां पे एक लाइन ऐसे खींच दूं, यहां से 30 डिग्री पे, 30 डिग्री पे। अब इसे क्या बोलोगे? 30 डिग्री किधर गए हैं हम? नॉर्थ की तरफ। कहां से गए हैं? ईस्ट से। 30 डिग्री किधर गए हैं? नॉर्थ की तरफ। कहां से गए हैं? ईस्ट से। तो इसको हम बोलेंगे बच्चों 30 degree north of east. 30 degree north, किसका नॉर्थ? ईस्ट का। 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट। ठीक है, इस तरह से हम डायरेक्शंस बताएंगे। जैसे मान लो, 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 यहां पे हम एक लाइन ऐसे खींच दें और ये एंगल हमारा हो जाए 60 डिग्री। ये एंगल हो गया 60 डिग्री, ये एंगल हो गया 60 डिग्री। हम किधर आए? किधर आए? वेस्ट की तरफ। कहां से? नॉर्थ से। तो हम बोलेंगे 60 डिग्री वेस्ट ऑफ नॉर्थ। हम किधर आए? वेस्ट की तरफ। कहां से? नॉर्थ से। 60 डिग्री वेस्ट ऑफ नॉर्थ। या इसको एक चीज और बोल सकते हैं शायद, यहां से एंगल कितना हो जाएगा? 30 डिग्री। तो आप ये भी बोल सकते हो 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ वेस्ट। आ रहा है समझ में भाई? यहीं से देखो ये एंगल कितना हो जाएगा? 30 डिग्री। तो 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ वेस्ट। बाद में जिसको बोला ऑफ ईस्ट मतलब ईस्ट से, ऑफ नॉर्थ मतलब नॉर्थ से 60 डिग्री वेस्ट की तरफ। बोलो क्लियर हो गया है? चलो एक का नाम खुद से बताओ, एक का नाम खुद से बताओ। यहां मान लो मैं एक बना दूं, ये एंगल मैं बोल दूं 20 डिग्री। चलो बताओ इसका नाम बताओ, बताओ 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 बताओ, क्या बताया? 20 डिग्री साउथ ऑफ वेस्ट, इसका नाम पड़ जाएगा 20 डिग्री साउथ ऑफ साउथ की तरफ चले, किससे? वेस्ट से। ठीक इस तरह से हम डायरेक्शंस लिखते हैं। चलो कुछ वेक्टर्स ड्रॉ करते हैं, आ जाओ। ड्रॉ द फॉलोइंग वेक्टर्स, पहला वाला बनाए सभी लोग। Draw the following vectors, 5 newton 37 degree east of south, बनाओ पहला वाला, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, बताओ 37 डिग्री, पहले ही पकड़ो, 37 degree east of south, of south यानी साउथ से ईस्ट की तरफ कितना? 37 डिग्री।
साउथ से ईस्ट ऑफ साउथ, साउथ से ईस्ट की तरफ कितना? 37 डिग्री। अब कितना लंबा एरो बनाना है? 5 न्यूटन के बराबर। भाई हमारी स्केल में 5 न्यूटन तो लिखा नहीं होता, सेंटीमीटर लिखा होता है। तो फिर से हम क्या मानेंगे कि 1 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू 1 न्यूटन, तो 5 सेंटीमीटर की लाइन खींचेंगे तो क्या बन जाएगा? 5 न्यूटन। अब 5 सेंटीमीटर की लाइन कहां खींचोगे? 37 डिग्री ईस्ट ऑफ साउथ। ए ये 37 डिग्री किधर गए? ईस्ट की तरफ गए, कहां से? साउथ से। 37 degree east of, of south, east की तरफ गए साउथ से। और बच्चों इस लाइन की लेंथ कितनी रखेंगे? इस लाइन की लेंथ हम रखेंगे 5 सेंटीमीटर, तभी ये रिप्रेजेंट करेगा 5 न्यूटन की फोर्स को। फोर्स ही तो है ये, 5 newton 37 degree east of south. दूसरे वाले पे आओ, आपने आप होपफुली बना, बड़ा बेसिक लेक्चर है आज का। दूसरा वाला 2 metre per second 30 degree west of north. अच्छा, ये रहा नॉर्थ, ये रहा ईस्ट, इधर बनेगा वेस्ट, इधर बनेगा साउथ, ऊपर नॉर्थ नीचे साउथ, राइट में ईस्ट लेफ्ट में वेस्ट, राइट में ईस्ट लेफ्ट में वेस्ट। क्या बोला? 30 degree west of north, 30 degree west of north, यानी नॉर्थ से चलना है। वैल्यू कितनी दी है? 2 मीटर पर सेकेंड। अब यार हमारी स्केल पे यूनिट 2 मीटर पर सेकेंड में तो होगी नहीं, तो हम बोल देंगे चलो 1 सेंटीमीटर रिप्रेजेंट करेगा 1 मीटर पर सेकेंड को, तो 2 सेंटीमीटर रिप्रेजेंट करेगा 2 मीटर पर सेकेंड को, यानी 2 सेंटीमीटर लंबी लाइन बनानी है 30 degree west of north, north से 30 डिग्री, नॉर्थ से 30 डिग्री, नॉर्थ से 30 डिग्री किस तरफ? वेस्ट की तरफ। कितनी लंबी लाइन? 2 सेंटीमीटर। ये रिप्रेजेंट करेगा वेलोसिटी ऑफ, ये रिप्रेजेंट करेगा velocity of 2 metre per second, 30 degree west of north. Clear हो गया ये? आगे बढ़े, चलें आगे। Okay, important points related to vector. अभी वेक्टर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ए के ऊपर वेक्टर लगा के कैसे बनाते हैं, north east west south, south of east north of west, ये सब समझ में आ गया। मॉड क्या होता है, ऐसे लगा दिया मतलब वैल्यू है ना, और ये नहीं लगाया सिर्फ ए लिख दिया तो भी वैल्यू, और ए के ऊपर एरो लगा दिया तो वेक्टर। अब बात करते हैं important points related to vector. सबसे पहला point, on rotating 2 pi vector does not change. बच्चों 2 पाई का मतलब क्या होता है? 2 पाई का मतलब होता है 360 डिग्री, है ना। पाई में हम लोग एंगल पढ़ना स्टार्ट करेंगे। एक बात अपने दिमाग में आज से डाल लो कि पाई जब भी लिखा हो, पाई मतलब है 180 degree, pi radians is equals to 180 degree. तो 2 पाई मतलब 360 डिग्री। तो यदि आपने किसी वेक्टर को 360 डिग्री घुमा दिया तो वो चेंज नहीं होगा। जरा देखते हैं, जरा देखते हैं। मान लो हमारे पास यहां पे एक वेक्टर है ए, इसको हमने कितना घुमा दिया, पकड़ के ऐसे घुमा के वापस यहीं ले आए। बच्चों ये कितना घूम चुका है, ये वेक्टर ए है, इसको हम पकड़ के घुमा के वापस यहीं ले आए, कितना घूम गया, 360 डिग्री वापस अपनी जगह आ गया। होगा कि नहीं? किसी चीज को पकड़ो, ये एक वेक्टर है, इसको मैंने कितना घुमा दिया, 360 degree, zoom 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 zoom, वापस यहीं आ गए। ठीक, so on rotating 360 degree vector <clears throat> does not change, ना ही मैग्नीट्यूड चेंज होगा ना ही direction. Next, a vector can shift parallel to itself, इसको बोलते हैं पैरेलल शिफ्टिंग ऑफ वेक्टर, इसको बोलते हैं parallel shifting of vectors. A vector can shift parallel to itself, इसका क्या मतलब है? मान लो बच्चों यहां पे कोई वेक्टर बना है ऐसे, ठीक, लेंथ मान लो इसकी 2 सेंटीमीटर, तो इसको आप इसके पैरेलल में उठाकर यहां पे भी शिफ्ट कर सकते हो 2 सेंटीमीटर, कोई दिक्कत नहीं। इसको आप पैरेलल में उठाकर यहां पे भी शिफ्ट कर सकते हो 2 सेंटीमीटर, प्रोवाइडेड इसका डायरेक्शन मत बदलना, मतलब एरो को टेढ़ा मत करना, एंड इसका साइज मत बगड़ना, मतलब एरो की लेंथ मत बदलना। इसको हम बोलते हैं पैरेलल शिफ्टिंग। अब बोलोगे इसका फायदा क्या है, दिखाते हैं फायदा क्या है। यहां इसका फायदा देखो, फायदा क्या है। मान लो कुछ ऐसा बना है, हमारे पास कोई वेक्टर ऐसे दिया हुआ है 2 सेंटीमीटर लंबा। अब यार यहां से देखने में कुछ मजा नहीं आ रहा, एंगल एंगल सब पता है, एंगल वगैरह सब पता है। मान लो हमसे बोलता है कि ये वेक्टर, मान लो हमसे बोलता है कि, मान लो हमसे बोलता है कि ये वेक्टर, ये वेक्टर, मान लो हमसे बोलता है ये वेक्टर यहां से मान लो 30 डिग्री के एंगल पे है, 2 सेंटीमीटर लंबा है, पर फील नहीं आ रहा। अब इसमें फील लाना है तो क्या करो, पैरेलल शिफ्टिंग कर लो, इसको उठाकर यहां से ले जाकर ओरिजिन पे रख लो, 2 सेंटीमीटर लंबा, कितने एंगल पे है, 30 डिग्री पे। देखो हॉरिजॉन्टल से 30 पे था, उठा के हमने क्या किया, हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री पे रख दिया। तो इस तरह से हमें फायदा मिलेगा क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त, for doing on doing parallel shift of vector. Parallel shift करने से वेक्टर पे कोई फर्क नहीं पड़ता है ना। आप इस वेक्टर को उठा के यहां रख सकते हो, यहां रख सकते हो, कहीं भी। मान लो आपके पास ये वेक्टर है तो इसको आप पीछे ले जा सकते हो, आगे ले जा सकते हो, ऊपर ले जा सकते हो, नीचे ले जा सकते हो, इधर ले जा सकते हो, इधर ले आ सकते हो। पैरेलल शिफ्टिंग अलाउड है, ठीक है।
Next point, very important point, very important. The angle between two vectors is the smaller of the two angles between the vectors when they are joined tail to tail. The angle between two vectors is the smaller of the two angles between the vectors when they are joined tail to tail. दो वेक्टर्स के बीच का कौन सा एंगल लेना है? वो एंगल लो जब vectors tail to tail joined हो, या शायद ज्वाइन करना पड़ जाए, और ज्वाइन करने के बाद भी छोटा वाला एंगल लेना है, smaller of the two angles. बच्चों दो वेक्टर्स के बीच का एंगल कभी भी 180 से बड़ा नहीं होगा, ये बात दिमाग में डाल लो। दो वेक्टर्स के बीच का एंगल कभी भी 180 से बड़ा नहीं होगा और जीरो से छोटा नहीं होगा, नेगेटिव एंगल्स नहीं लेने। The angle between two vectors always lies in this, in this, in this range, zero degree से 180 डिग्री। ये फिक्स की गई बातें ताकि आप कुछ उबड़ खाबड़ एंगल लेके ना आ जाओ, है ना, पत्थर लेके आ गए, ये एंगल 240, चलो कैलकुलेशन नहीं चलेगा। ठीक, जरा इसको समझते हैं। मान लो, मान लो अपने पास एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ए, एक वेक्टर बी, ठीक है, टेल से टेल मिली हुई है, ताल से ताल मिला, ताल से ताल मिली हुई है। मान लो हमसे बोलता है ये एंगल है 110 डिग्री और ये एंगल है 250 degree. What is the angle between these two vectors? बड़ा आसान है, the angle between two vectors will be the smaller angle when they are joined tail to tail. Smaller angle कौन सा है? 110 डिग्री। क्या वो इस रेंज में आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। क्लियर हो गया? सवाल किया जाए इसका, पानी पी लूं मैं थोड़ा सा। सवाल करें इसका, पहले क्या करो, टेल से टेल जोड़ लो, ताल से ताल मिला लो, उसके बाद छोटा एंगल ले लो, ठीक है। चलो आ गया अपने पास सवाल। Find the angle between vector A and B. ये वेक्टर ए और बी, इनके बीच का एंगल निकालना है। चलो बताओ, क्या ए और बी टेल से टेल जुड़े हुए हैं? सबसे पहले देखो टेल से टेल जुड़े हैं कि नहीं। क्या ए और बी टेल से टेल जुड़े हुए हैं? जी हाँ। इस तरफ एंगल कितना है? 300। नहीं, ये बचा हुआ एंगल कितना होगा बोलो? 300 है तो बचा हुआ कितना हो जाएगा? 60 बाई टोटल 360 होता है, 60 डिग्री। अब बताओ कौन सा एंगल लेंगे हम?
अब बताओ कौन सा एंगल लेंगे हम, 300 लेंगे कि 60 लेंगे? मेरे ख्याल से तो आंसर 60 डिग्री होगा भाई, छोटे एंगल को लेना है। पहले टेल से टेल मिला लो, फिर छोटा वाला एंगल जो वो इंक्लोज कर रहे हो, बड़ा वाला एंगल नहीं लेना। जैसे यहां पे आ जाओ, ए और बी के बीच में कितना एंगल है 120, और इस तरफ से देखेंगे तो कितना होगा 360 माइनस 120 कितना 240। तो यहां इनके बीच का एंगल कितना हो जाएगा बोलो, 120 होगा कि नहीं भाई? ये छोटा एंगल और ये ए और बी के बीच में देखो ये बड़ा 240 120 जोड़ो 4 2 6 3, क्लियर है? <laughs> गलत हो गया, टेल से टेल नहीं जुड़े थे, ध्यान दिया तुमने कि नहीं पता नहीं, टेल से टेल नहीं जुड़े थे प्यारे बच्चों। ध्यान से देखो इस वाले क्वेश्चन को, ये टेल से टेल नहीं जुड़े हैं। क्या बना है? वेक्टर ए बना है और वेक्टर बी बना है ऐसे। बी का हेड ए की टेल में है, बी का मुंह ए की पूंछ में है। वो <laughs> गाय का पूंछ लगा है कभी कि नहीं? बहुत तेज लगता है। <laughs> ये एंगल दे रखा था 120। बच्चों एंगल कब लेने हैं? टेल से टेल मिलाकर। कैसे मिलेगी, कैसे मिलेगी भाई? अभी अभी हमने पढ़ा था parallel shifting of vector, vector को पैरेलल शिफ्ट कर सकते हैं। कुछ मत करो, इस बी वाले वेक्टर को पैरेलल थोड़ा सा शिफ्ट कर दो, इस बी वाले वेक्टर को थोड़ा सा पैरेलल आगे की तरफ शिफ्ट कर दो, इस बी वाले वेक्टर को थोड़ा सा पैरेलल आगे की तरफ शिफ्ट कर दो। अब बच्चों ये भी क्या हो गया, वेक्टर बी वेक्टर ए। अब देखो दोनों की टेल से टेल मिल गई है, ये 120, तो बच्चों ये एंगल कितना होगा, टोटल 180 होगा, तो एंगल कितना हुआ 60 degree. The angle between two vectors is 60 degree. बोलो आया भाई, पैरेलल शिफ्टिंग अलाउड है ना, तो उसी का हमने खेल खेला। इस वेक्टर को हमने पैरेलल शिफ्ट करके आगे बढ़ाया, फायदा क्या हुआ, टेल से टेल मिल गई। भाई पैरेलल शिफ्ट करके आगे बढ़ाओगे अभी भी ये बी ही रहेगा, बी और ए की टेल से टेल मिल गई, ये एंगल 120, तो बचा हुआ एंगल बोलो, बोलो भाई, ये एंगल 120 तो बचा हुआ एंगल कितना हो गया 60 डिग्री। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है? पैरेलल शिफ्टिंग कर ली। आगे चलो और सवाल करते हैं, और सवाल देखते हैं। Find angle between vector A and B, A and C and B and C. यहां पे तीन वेक्टर्स हैं, चलो भाई करते हैं। Find angle between vector A and B, A and C and B and C. ये रहा ए, ये रहा बी, टेल से टेल तो मिली नहीं है, आओ मिलाते हैं, आओ मिलाते हैं। ये रहा ए, ये बी, तो बी को पैरेलल शिफ्ट करना पड़ेगा मेरे ख्याल से। हम्म, ये रहा बी ऐसे, अभी टेल से टेल नहीं मिली हुई है, तो बी को पैरेलल शिफ्ट करके थोड़ा आगे ले आते हैं ऐसे। बी को पैरेलल शिफ्ट करके आगे ले आए। बच्चों ये एंगल कितना दे रखा है, 30 डिग्री। ये एंगल कितना है, 60 डिग्री। अब देखो ये 60 तो ये 60 तो ये 30। अब देखो ए और बी के बीच में कितना एंगल दिखाई पड़ रहा है, 30 और 30, 60 डिग्री। बोलो आया भाई, टेल से टेल मिलाना इनिशियल कंडीशन है, इसकी टेल से इसका हेड आके जुड़ा हुआ था, तो मैंने इसको पैरेलल शिफ्ट करके आगे बढ़ा लिया। बहुत बढ़िया, ये एंगल 30 है, बहुत बढ़िया, ये एंगल 60, भाई ये 60 तो ये 60, ये 90 है पूरा, तो ये बचा हुआ 30, इनके बीच का एंगल 60 डिग्री। पहला पार्ट कंप्लीट हुआ। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे, angle between vector A and C. A और सी की तो टेल अपने आप मिली हुई है, ध्यान से देखो, ये रहा वेक्टर ए, ये रहा वेक्टर सी, इनकी टेल अपने आप मिली हुई थी। ए का इससे एंगल बता रखा है 30 डिग्री, सी का यहां से एंगल बता रखा है 45 डिग्री। ये पूरा एंगल होगा बच्चों 90 डिग्री, तो ये बचा हुआ एंगल कितना हो गया, 45 डिग्री। तो angle between A and C 30 and 45, 75। छोटा एंगल है, 0 से लेके 180 के बीच होना चाहिए, है 0 से 180 के बीच में। क्लियर है? ए सी ये 45, ये भी 45, टेल से टेल जुड़ा है, 30 और 45 75। तीसरे पार्ट पे आते हैं angle between B and C, angle between B and C. तो ये रहा सी वेक्टर, कितने एंगल पे है, 45, और बी वेक्टर कितने एंगल पे है, 60 डिग्री। ये रहा बी वेक्टर, कितने एंगल पे, 60 डिग्री पे। क्या टेल से टेल मिली हुई है? बिल्कुल नहीं, इसका हेड इसकी टेल में घुसा है। क्या किया जाए, बी को पैरेलल करके आगे शिफ्ट कर लिया जाए, बी को पैरेलल करके, बी को पैरेलल करके आगे शिफ्ट कर लिया जाए, बिल्कुल यहां से जुग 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 ऐसे बी को पैरेलल करके आगे शिफ्ट कर लिया। बच्चों बी का वर्टिकल से एंगल 60 डिग्री है, तो यहां पे भी बी का ये बताओ भाई, इतनी तो मैथ्स आती होगी, आय हाय हाय, छी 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 छी, इतनी तो मैथ सबको आती होगी। हाँ बोलो, बी का ये एंगल 60 डिग्री है, तो यहां से ये एंगल भी कितना हो जाएगा, 60 डिग्री। ये आगे बढ़ाया, ये एंगल, ये एंगल बराबर होगा कि नहीं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, ये 60 ये 45, तो बी और सी के बीच का एंगल कितना हो गया 15 डिग्री, तो थीटा is equals to 15 degree. बोलो आया? बी को मैंने पैरेलल शिफ्ट करके आगे बढ़ाया, ये 60 तो ये भी 60, ये 45, बी और सी के बीच में कितना एंगल हुआ 60 माइनस 45 15 डिग्री। बोलो क्लियर है? तो इस तरह से हम निकालते हैं एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स। आगे बढ़े, क्लियर है इतना? पॉज करके नोट करना, नोट कर लें, 1 2 3 4 5। ये क्यों करना पड़ रहा बच्चों? क्योंकि हमें टेल से टेल मिलाना है। मैंने इसको आगे बढ़ाया, मैंने बी वेक्टर को यहां से आगे बढ़ाया, जुर्र, देखो यहां से बी को आगे बढ़ाओगे, ये, ये एंगल 60, तो ये पूरा कितना हो गया 60। अब ये 60 45, तो ये कितना हुआ 15 डिग्री। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, टाइप्स ऑफ वेक्टर्स पे आ गए अब हम। किन किन तरह के वेक्टर हैं, थोड़ी बातचीत होंगी। सबसे पहले हमारे पास आए इक्वल वेक्टर्स। इक्वल वेक्टर्स बच्चों, दो वेक्टर इक्वल कहलाते हैं। टू वेक्टर्स आर इक्वल, हमको पता है सब लोग ने आंसर बोल दिया है, are equal if they have, पर तुमने जो बोला इसमें एक एरर निकाल दूंगा मैं, तुमने जो भी बोला उसमें एक गलती मैं निकाल दूंगा। If they have first, first equal magnitude, equal magnitude, second same direction. दो वेक्टर इक्वल होंगे अगर उनका मैग्नीट्यूड भी इक्वल हो और डायरेक्शन भी इक्वल हो। मान लो हमारे पास दो वेक्टर हैं ए और वेक्टर बी। मान लो ए की वैल्यू है 2 मीटर पर सेकेंड ईस्ट और बी की वैल्यू है 2 मीटर पर सेकेंड वेस्ट। क्या ये दोनों इक्वल वेक्टर हैं? नहीं है बच्चों, इन दोनों का मैग्नीट्यूड तो बराबर है। देखो मतलब ऐसे लिख सकते हैं, सीखो कुछ चीजें, मतलब हम ये लिख सकते हैं magnitude of A is equals to magnitude of B, but हम ये नहीं कह सकते कि vector A is equals to vector B, ये कहना गलत हो जाएगा। भले ही इनका मैग्नीट्यूड सेम है बट ये वेक्टर्स इक्वल नहीं है। वेक्टर इक्वल होने की कंडीशन अभी और बताएंगे, अभी रुको। वेक्टर इक्वल होने की कंडीशन इक्वल मैग्नीट्यूड, एक तो मैग्नीट्यूड भी सेम हो और डायरेक्शन भी सेम हो। जैसे कि हम बोले, एक तो ये हो गया हमारे पास, जैसे कि हम बोले हमारे पास फिर से दो वेक्टर्स हैं, कहां लिखें, यहाँ पे हमारे पास दो वेक्टर हैं, एक वेक्टर है A 2 मीटर पर सेकेंड ईस्ट, दूसरा वेक्टर है बी वो भी है 2 मीटर पर सेकेंड ईस्ट। अब भाई इनका मैग्नीट्यूड भी सेम है और इनका डायरेक्शन भी सेम है। Now we can write vector A is equals to vector B. Magnitude भी सेम है, आप ये भी लिख सकते हो mod of A is equals to mod of B, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। इस बार सिर्फ मैग्नीट्यूड इक्वल, यानी दो Vectors इक्वल होने के लिए उनका मैग्नीट्यूड सेम हो और डायरेक्शन सेम हो, बस बस पक्का। अच्छा मुझे ये बताओ, मैं तुम्हें दो वेक्टर दे रहा हूं, तुम मुझे बताना, मेरे पास दो वेक्टर हैं, यहां पे सवाल आ गया 2 मीटर पर सेकेंड ईस्ट और हमारे पास दूसरा वेक्टर है B which is 2 newton east. अब बताओ क्या ये दोनों वेक्टर इक्वल हैं? <laughs> इनकी मैग्नीट्यूड तो सेम है, ये भी दो है, ये भी दो है, इनका डायरेक्शन भी सेम है, ये भी ईस्ट है, ये भी ईस्ट है, फिर भी ये इक्वल Vectors नहीं है क्योंकि इनकी यूनिट अलग है, क्योंकि ये डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन से काम नहीं चलेगा, और क्या चीज सेम होनी चाहिए? They should have same units also. <laughs> Magnitude भी सेम, डायरेक्शन भी सेम, तुम्हारे हिसाब से तो ये इक्वल Vectors हो गए, बट ये इक्वल Vectors नहीं है because इनकी यूनिट्स अलग अलग है। ये क्या बने हुए हैं? ये देखो इक्वल Vectors बने हैं, पैरेलल शिफ्टिंग करके रखी हुई है। ये मान लो वेक्टर ए है, उसी को पैरेलल शिफ्ट करके यहां दिखा दिया वेक्टर ए, पैरेलल शिफ्ट करके यहां दिखा दिया वेक्टर ए, यहां दिखा दिया vector A. Parallel shifting allowed है, मैग्नीट्यूड सेम हो, डायरेक्शन सेम हो और यूनिट भी सेम हो। नेक्स्ट बात आई नेगेटिव ऑफ अ वेक्टर। अब नेगेटिव ऑफ वेक्टर क्या होता है, जो अभी मैंने दिखाया था कि, आ, ये है negative of vector, magnitude same हो पर डायरेक्शन ऑपोजिट हो। Negative of a vector, same magnitude but opposite direction. Negative of a vector, same magnitude but opposite direction. A की वैल्यू हो गई 2 मीटर पर सेकेंड ईस्ट, बी की वैल्यू हो गई 2 मीटर पर सेकेंड वेस्ट। मैग्नीट्यूड वाइज दोनों सेम है, mod of A is equals to mod of B, और डायरेक्शन वाइज दोनों ऑपोजिट हैं। ऐसे केस में आप लिख सकते हो, देखो इसको अगर हम बनाएं तो ए बच्चों इस तरफ बनेगा, ए किधर बना ईस्ट में, और बी बनेगा इस तरफ, किधर बना वेस्ट में। तो दोनों का डायरेक्शन अपोजिट हो और मैग्नीट्यूड सेम हो। ऐसे में आप ये लिख सकते हो vector A is equals to negative of vector B.
पर इसके लिए बच्चों मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए। ये नहीं कि कोई भी दो अपोजिट वेक्टर दिखे और लिख दिया, ये नहीं, मैग्नीट्यूड सेम हो, अपोजिट डायरेक्शन हो तब। ये नहीं कि कोई भी दो वेक्टर आपको दिख गए, मान लो ए की वैल्यू दे रखी है 2 मीटर पर सेकेंड ईस्ट और बी की वैल्यू दे रखी है 4 मीटर पर सेकेंड वेस्ट। अब आप ऐसा नहीं लिख सकते कि vector A is equals to minus of vector B, अब ये गलत हो जाएगा। Now this is wrong, magnitude same होना चाहिए। क्लियर है? चलो, parallel and anti parallel vector बड़ा आसान है। दो वेक्टर्स जिनके टेल से टेल मिलाने पे उनके बीच में एंगल जीरो डिग्री हो, वो पैरेलल है। पैरेलल मतलब सेम डायरेक्शन में है। एंटी पैरेलल दो वेक्टर्स जिनकी टेल से टेल मिलाओ, इनकी टेल से टेल मिलाओ जरा, एक इधर जा रहा, इसकी टेल इधर जा रही, टेल से टेल के बीच में एंगल कितना है, 180 डिग्री। 180 से ज्यादा हो भी नहीं सकता। जब दो वेक्टर्स की टेल से टेल, देखो एक इधर एक इधर, मिलाने पे एंगल 180 डिग्री आ जाए, इसका मतलब वो एंटाई पैरेलल वेक्टर्स हैं। आगे बढ़ते हैं, कोलीनियर एंड कोप्लेनर वेक्टर्स। बच्चों कोलीनियर क्या होता है? Collinear vectors which lie, which lie on same line, या बोल दो सेम पाथ, जो सेम रास्ते पे या सेम लाइन पर हो। ये एक लाइन खींची हुई है, मान लो एक वेक्टर ए इस पे है और दूसरा वेक्टर बी भी इसी पे है। ऐसे वेक्टर को हम बोलते हैं कोलीनियर वेक्टर, जो कि सेम लाइन पे हो। ठीक है, पैरेलल एंटी पैरेलल क्लियर थे। पैरेलल जिनके बीच में एंगल जीरो, एंटी पैरेलल जिसमें एंगल 180 हो। नेगेटिव ऑफ वेक्टर क्लियर है, magnitude same, direction opposite. Equal vector magnitude same, direction same, unit same. अब collinear which lies on the same line और सेम पाथ, कोलीनियर एक ही लाइन पे। नेक्स्ट है coplanar vectors. Coplanar vectors which lie in the same plane, which lie in the same plane, एक ही प्लेन में हो, ठीक, एक ही प्लेन में हो। बच्चों प्लेन समझते हो ना, टू डी, टू डी जैसे ये बोर्ड टू डायमेंशनल, इसको बोलते हैं प्लेन। अब बच्चों मान लो मेरे पास दो वेक्टर हैं, क्या ये दो वेक्टर किसी एक प्लेन में होंगे कि नहीं होंगे? आंसर है हमेशा होंगे। मान लो ये दो वेक्टर लिया, ये किस प्लेन में है? इस प्लेन में। ये एक प्लेन बन गया, इसमें है।
क्लियर है? जैसे देख लो किताब से दिखाया था मैंने पिछली बार, इस बार भी दिखा देते हैं। ये दो वेक्टर हैं, ये किस प्लेन में होंगे? देखो इस प्लेन में है, ये प्लेन हो गया। दो वेक्टर, दुनिया के कोई भी दो वेक्टर हमेशा कोप्लेनर होते हैं, हमेशा सेम प्लेन में होते हैं। एंगल चेंज करते हैं, मान लो ऐसे कर लिया मैंने, एक वेक्टर सीधा, एक वेक्टर आपकी आते, आ, आपकी तरफ आता हुआ ऐसा, ठीक है, ऐसा। अभी भी देखो ये कोप्लेनर है, अब ये इस प्लेन में आ गए, इस वाले प्लेन में दिख रहा है, इस प्लेन में आ गए। आप इनको जैसे चाहो वैसे अरेंज कर लो, ये हमेशा कोप्लेनर रहेंगे। चलो ऐसे कर लेते हैं सर, अब ये किस प्लेन में आएंगे सर? इनको ऐसे रख लें तो किस प्लेन में आएंगे? तब बच्चों देखो ये इस प्लेन में फिर आ गए। बहुत भारी बुक है भाई, बहुत भारी किताब। देखो ये इस प्लेन में आ गए। आपने इनको ऐसे करके ऐसे रख लिया, ऐसे करके ऐसे रख लिया, क्या अभी भी ये किसी एक प्लेन में है? बिल्कुल, ये देखो इस प्लेन में आ गया। Two vectors will always be coplanar, हमेशा सेम प्लेन, जो करना चाहो कर लो इनके साथ। ऐसे कर लो इस प्लेन में आ गए, ऐसे कर लो इस प्लेन में आ गए, ऐसे कर लो इस प्लेन में आ गए, हैं, ऐसे कर लो इस प्लेन में आ गए। Two vectors will always be coplanar. तो लिखो यहां पे two vectors will always be coplanar. दो वेक्टर दुनिया के हमेशा कोप्लेनर होते हैं। तीन वेक्टर के बारे में क्या कहना है तुम्हारा? तीन वेक्टर के बारे में क्या ख्याल है? थ्री वेक्टर्स, थ्री वेक्टर्स के बारे में बताओ। अब हमारे पास मान लो तीन वेक्टर हो गए, एक, दो और तीन। क्या ये तीनों सेम प्लेन में हो सकते हैं? हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते। देखो ये तीन है, इस प्लेन में आ गए। अभी ये तीन देखो स्मार्ट बोर्ड के प्लेन में आ गए कि नहीं? एक ही प्लेन में, एक ही प्लेन में हो भी सकते हैं, नहीं भी। मान लो मैं एक को ऐसे, एक को ऐसे, एक को ऐसे कर दूं, अब कोई चांस नहीं है कि वो कोई एक प्लेन इनको कवर करे। भाई एक प्लेन में अब ये कैसे आ सकते हैं? इस प्लेन में ये दोनों आए, इस प्लेन में ये दोनों आए, इस प्लेन में ये दोनों आए, ये तीनों किसी एक प्लेन में नहीं आ रहे। उधर क्या देख रहे हैं सर? उधर मेरे डेस्कटॉप पे इसका आउटपुट दिखता है, सामने कैमरा लगा है, इधर डेस्कटॉप है, सारे मैं बता दूंगा सब तो। <laughs> तो यहाँ मुझको दिखता है कि मैं कैसा दिख रहा हूँ, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा हूँ मैं। <laughs> मुझे डर है शादी के रिश्ते ना आ जाएं। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं, अभी तो बच्चे ही देख रहे हैं। <laughs> आ छी छी, हाँ कैसी बातें कर रहे हो सर? तो यहाँ पे तीन वेक्टर हैं, हाँ तुम्हारे बाप के उम्र का हूं, तुम सोचो भी मत। आओ यहाँ पे तीन वेक्टर हैं, ठीक है, ये बाप की उम्र का सर, और क्या, मैं बुढ़ा हो गया हूं। ये तीन वेक्टर हैं, ये देखो ये एक प्लेन में, ये दोनों एक प्लेन में, और ये दोनों एक प्लेन में, पर ये तीनों किसी भी एक प्लेन में नहीं आ सकते। ये ये कोई प्लेन थोड़ी ना है, इसमें तीनों आ भी कहां निक, निकल के बाहर चले गए। तीन वेक्टर हो सकता हो सेम प्लेन में हो, जैसे ये देखो ए ए ए, मान लो ऐसे बना दें इनको हम, अभी ये देखो एक प्लेन में आ जाएंगे, अभी देखो ये एक प्लेन में आ गए, अगर सीधे हैं तो। तीन वेक्टर हो सकता हो एक प्लेन में हो, हो सकता हो ना हो, यानी हो सकता हो वो कोप्लेनर हो। कोप्लेनर मतलब सेम प्लेन में होना। Three vectors can be coplanar, may or may not be coplanar, ये लिख लेते हैं। Three vectors may or may not be coplanar. Clear है? कोलीनियर, कोप्लेनर। कोलीनियर जो सेम लाइन में हो, कोप्लेनर जो सेम प्लेन में हो। Two vectors will always be coplanar and three vectors may or may not be coplanar. इनको निकालने का एक तरीका भी होता है, बॉक्स एबीसी को देखा जाता है, तीन वेक्टर कोप्लेनर है कि नहीं। बॉक्स एबीसी की वैल्यू अगर जीरो हो जाती है then they are coplanar. ये सब आप मैथ्स में पढ़ोगे अभी आगे, ये सब फिजिक्स में वेक्टर ये सब नहीं है, ये सब मैथ्स में पढ़ोगे। अगर बॉक्स एबीसी जीरो होता है तो कोप्लेनर होते हैं, है ना, इनका वॉल्यूम जीरो आ जाता है। छोड़ो आगे, concurrent vectors, concurrent vectors, vectors ऐसे लिखते हैं, concurrent vectors, two or more vectors, two or more vectors having या intersecting two or more vectors intersecting, intersecting at the same point, ऐसे वेक्टर्स को बोलते हैं कॉन्क्यूरेंट वेक्टर्स। ऐसे वेक्टर्स जो किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हों, that are concurrent vectors. या उनकी हो सकता हो लाइन ऑफ एक्शन इंटरसेक्ट कर रही हो, और टू वेक्टर्स और टू मतलब और ये बड़ा वाला और डेफिनेशन में, और टू और more vectors, two or more vectors having their um, uh, whose line of, ऐसे टू और मोर वेक्टर्स, थोड़ी रात हो गई माफ करना, थोड़ा सा मैं नींद में शायद हूं, टू और more vectors whose line of action, whose line of action intersect at a common point. Sir दोनों बात में डिफरेंस क्या है समझाते हैं। पहली वाली बात सुनो, two or more vectors intersecting at the same point. मान लो एक वेक्टर ए है, एक वेक्टर बी है और एक वेक्टर सी है।
ये तीनों ही वेक्टर देखो एक कॉमन पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो ये क्या बन गए? कॉन्क्यूरेंट वेक्टर्स बन गए पहले वाले के हिसाब से। दूसरा वाला क्या कह रहा है बच्चों, जरूरी नहीं है कि वो सच में इंटरसेक्ट करें, जरूरी नहीं है कि वो सच में टच करें, उनका लाइन ऑफ एक्शन भी इंटरसेक्ट कर सकता है। Whose line of action intersect, line of action क्या चीज है? मान लो यहां पे बी वेक्टर बना है, यहां पे कहीं ए वेक्टर बना है, और यहां पे मान लो कहीं सी वेक्टर बना है। इनका लाइन ऑफ एक्शन भी इंटरसेक्ट कर जाए तो काम बन जाएगा। लाइन ऑफ एक्शन बोले तो ये लाइन ऑफ एक्शन, जिस लाइन के अलोंग ये एक्ट कर रहे हों, ये देखो इस लाइन के अलोंग एक्ट कर रहा, ये इस लाइन के अलोंग और ये भी इस लाइन के अलोंग, तो इनका लाइन ऑफ एक्शन इंटरसेक्ट कर गया, hence they are concurrent vectors. ये आपको फोर्सेस में ये चीज दिखाई पड़ेगी। क्या होता है कि किसी एक ऑब्जेक्ट के ऊपर, यहां पे किसी एक ऑब्जेक्ट के ऊपर दो या दो से ज्यादा फोर्स लगती हैं। जैसे मान लो इस पे एक फोर्स इधर लग गई F1, एक फोर्स इधर लग गई F2, और इसी के ऊपर मान लो एक फोर्स इधर लग गई F3। ये तीनों फोर्सेस कैसी होंगी? कॉन्क्यूरेंट होंगी। ठीक, लॉज ऑफ मोशन में ये देखेंगे। कॉन्क्यूरेंट वेक्टर्स ऐसे वेक्टर्स जो इंटरसेक्ट कर रहे हों एट अ कॉमन पॉइंट, या उनका लाइन ऑफ एक्शन इंटरसेक्ट कर रहा हो at a common point. Last, unit vector and zero और नल वेक्टर। यूनिट वेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। Unit vector, unit vector, a vector whose magnitude, a vector whose magnitude is 1, ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड यूनिटी हो, तभी तो यूनिट बोला, एक हो, ऐसा वेक्टर जिसका हम मॉड लें तो 1 आए, ऐसा वेक्टर जिसका हम मॉड मैग्नीट्यूड लें तो 1 आए, ऐसा वेक्टर जिसका हम मॉड लें तो 1 आए, जिसका मैग्नीट्यूड 1। अब बच्चों फिजिक्स में यूनिट वेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। अभी तक जितने वेक्टर्स पढ़े थे उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट यही है, जितने टाइप्स ऑफ वेक्टर पढ़े, this is the most important. अभी तक आज जितने भी पढ़े उसमें से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूनिट वेक्टर। बच्चों यूनिट वेक्टर इतने इंपॉर्टेंट हैं कि इनके लिए एक अलग सिंबल बना दिया। भाई वेक्टर का सिंबल क्या था? ए के ऊपर एरो, एफ के ऊपर एरो, इनका अलग सिंबल है, इनकी अलग पहचान है फिजिक्स में, इनका अलग ही भौकाल हो रखा है। अगर ए यूनिट वेक्टर है, if A is a unit vector, it is represented it is represented as a cap. इसको कैप पढ़ते हैं, ए कैप, क्या चीज? ए कैप ऐसे पढ़ते हैं, रेड एज ए कैप। इनकी अलग ही पहचान बन गई, ए कैप। और ए कैप का जब भी आप मैग्नीट्यूड निकालोगे, ए कैप का जब भी आप मैग्नीट्यूड निकालोगे तो वन, इसके ऊपर एरो नहीं लगती, मैग्नीट्यूड निकालोगे तो वन आएगा। इनका बच्चों फॉर्मूला भी वन रखा है यूनिट वेक्टर का। यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला देखो, A cap is equals to vector A upon magnitude of A. थोड़ा कम समझ में आएगा, समय के साथ समझ में आएगा जब वेक्टर्स आगे पढ़ेंगे, अभी के लिए फॉर्मूला लिख सकते हो। A cap is equals to vector A upon magnitude of A, vector A upon magnitude of A. Unit vector का फिजिक्स में काम क्या है? Unit vector has only one use, सिर्फ एक ही काम है, to give direction to a quantity, to give direction to a quantity. किसी वेक्टर को डायरेक्शन देने के लिए यूज होता है। To give direction to a vector लिख लो, to give direction to a vector. Unit vector का जीवन में क्या काम है? किसी को डायरेक्शन देना। दिमाग में डाल लो, अभी कुछ समझ में नहीं आएगा, बस दिमाग में भी डाल लो, आगे समझ में आएगा। यूनिट वेक्टर का काम है किसी चीज को डायरेक्शन देना। यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड होता है हमेशा वन। यूनिट वेक्टर का सिंबल है ए कैप। यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला है vector A upon magnitude of A. Clear है? यूनिट वेक्टर की वैल्यू कितनी होती है? हमेशा वन होती है। और इनका फिजिक्स में क्या काम है? किसी चीज को डायरेक्शन देना। फिर आते हैं जीरो या नल वेक्टर में। अब ये क्या बात हुई? ऐसा वेक्टर जिसकी वैल्यू जीरो हो, इसका क्या काम होगा सर? जीरो हो सर, ऐसा वेक्टर जिसकी वैल्यू जीरो, इसका काम मैं बताऊंगा आपको क्रॉस प्रोडक्ट में, वहां याद दिलाना पड़ेगा, मेरे को याद रखना पड़ेगा बच्चों। ऐसा vector whose magnitude is zero, whose magnitude is zero and which has arbitrary direction. Arbitrary बोले तो कोई भी डायरेक्शन ले सकता है, आर्बिट्रेरी बोले तो ये कोई भी डायरेक्शन ले सकता है। अब इसका काम आपको पता चलेगा कि क्यों बनाया गया, ये आपको क्रॉस प्रोडक्ट में समझ में आएगा।
शायद आपको क्रॉस प्रोडक्ट में ये बात हम समझा पाएं कि ये फिजिक्स में क्यों बनाया गया। ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड तो जीरो है, जीरो वेक्टर, जीरो का डायरेक्शन कुछ भी ले सकते हो, ठीक। ए क्रॉस बी का जो प्रोडक्ट होता है वेक्टर सी, क्रॉस करने पे आंसर हमेशा वेक्टर आता है। अब ये बात ट्वेल्थ वाले समझ रहे होंगे, ड्रॉप ईयर वाले, कि इसका काम क्या है। ए क्रॉस बी का जो आंसर आता है वो हमेशा एक वेक्टर आएगा। मान लो ए क्रॉस बी की वैल्यू जीरो हो तो वो जीरो स्केलर नहीं होगी, जीरो वेक्टर होगी। क्रॉस प्रोडक्ट का आंसर क्या होता है हमेशा vector. A cross B is equals to vector C, है तो है कि होता है कि नहीं? तो ए क्रॉस बी का आंसर हमेशा एक वेक्टर होगा। मान लो ए क्रॉस बी की वैल्यू जीरो है तो वो जीरो स्केलर नहीं है, वो जीरो वेक्टर है जिसका डायरेक्शन होगा perpendicular to A and B, जो कि क्रॉस प्रोडक्ट में होता है। तो ये बात कम लोग को समझ में आई होगी, ऑफकोर्स मैं भी समझ सकता हूं ये बात। तो यहीं पे लेक्चर करते हैं समाप्त। आज नहीं है कोई DPP, इसके बाद हम लेके आएंगे वेक्टर एडिशन का ग्राफिकल मेथड, उसके बाद एनालिटिकल मेथड। पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।